नमस्कार दोस्तों, अगर आपका पैन कार्ड यूटीआई के पोर्टल से बना हुआ है और आप अपने पैन कार्ड में करेक्शन करना चाहते हैं, अपने नेम में, अपने फादर्स के नेम में, अपने फोटोग्राफ को चेंज या फिर अपडेट करना चाहते हैं, अपने Signature अपडेट करना चाहते हैं या फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना चाहते हैं, कोई भी करेक्शन करना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने यूटीआई के पोर्टल से बने पैन कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, ऑनलाइन अपने पैन कार्ड में करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में गूगल में आपको टाइप करना है यूटीआई पैन। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे, फर्स्ट लिंक आपके सामने आएगा UTI TSL PAN card application. आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यूटीआई की ऑफिशियल साइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको पैन कार्ड सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा। नीचे आपको क्लिक टू विजिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा पैन सर्विस पोर्टल का। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको change correction in PAN card का ऑप्शन मिलेगा। आप क्लिक टू अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको apply for change correction in PAN card details के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको application for change correction in PAN data का फॉर्म देखने को मिल जाएगा। यहाँ से जो है आप ऑनलाइन अपने पैन कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको पैन कार्ड में करेक्शन करने के दो मोड मिल जाते हैं, जैसे कि physical mode and digital mode. अगर आप फिजिकल मोड चूज करते हैं तो दोस्तों आपको फिजिकली अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे सबमिट करने होंगे। अगर आप अपना सारा प्रोसेस ऑनलाइन करना चाहते हैं डिजिटल तरीके से, तो आपको डिजिटल ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, जो कि हंड्रेड परसेंट पेपरलेस रहता है। दोस्तों, यहाँ पे आपको डिजिटल में तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर आप आधार ई के वाई सी के थ्रू अपने पैन कार्ड में करेक्शन करना चाहते हैं तो ऐसे में आप अपने फोटोग्राफ एंड Signature को अपडेट नहीं कर सकते हैं, यानी कि उसमें चेंज या फिर करेक्शन नहीं कर सकते हैं। अगर आपके पैन कार्ड पे आपकी फोटोग्राफ नहीं है और आप अपनी फोटोग्राफ चाहते हैं, अपने Signature भी चाहते हैं, या फिर पहले से आपकी कोई फोटोग्राफ है वो पुरानी हो चुकी है और उसे आप चेंज करना चाहते हैं, अपने Signature को चेंज या फिर अपडेट करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको सेकंड वाला ऑप्शन चूज करना है, sign using Aadhaar based e sign. इसे सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको परमानेंट अकाउंट नंबर पैन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है। उसके बाद फिर से आपको पैन नंबर री एंटर करना है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे आपको दोस्तों पैन कार्ड मोड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको both physical PAN card and e PAN को सेलेक्ट करना है और नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपका एक रेफरेंस नंबर भी जनरेट हो जाएगा। इस रेफरेंस नंबर को आपको कॉपी करके अपने पास रख लेना है। यहाँ पे आपको फोर स्टेप्स कंप्लीट करने हैं। पहला स्टेप है पर्सनल डिटेल्स का। सबसे पहले आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट नेम टाइटल का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको कुमारी, मिस, श्री, श्रीमती जो भी आपका टाइटल है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको अपना लास्ट नेम यानी कि जो भी आपका सरनेम है वो एंटर करेंगे। उसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिडल नेम का ऑप्शन मिलता है। अगर आपके नेम में मिडल नेम है तो मिडल नेम एंटर करेंगे।
जो भी नेम आप अपना टाइप करेंगे वो नेम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और यही नेम आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको अपनी पेरेंट डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पे है फादर्स नेम। तो दोस्तों अगर आप एक मैरिड वुमेन है तब भी आपको अपने फादर का ही नेम एंटर करना है, क्योंकि पैन कार्ड पे हमेशा फादर्स का ही नेम रहता है, आपके हस्बैंड का नेम नहीं आएगा, तो आपको अपने फादर का नेम ही एंटर करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको लास्ट नेम सरनेम एंटर करना है अपने फादर का एंड उसके बाद फर्स्ट नेम एंटर करना है। अगर आपके फादर के नेम में मिडल नेम है तो आप यहाँ पे मिडल नेम में भी एंटर करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मदर्स नेम का ऑप्शन मिलेगा जो कि ऑप्शनल है। तो यहाँ पे अगर आप अपने पैन कार्ड पे मदर का नेम चाहते हैं तो आपको अपनी मदर का नेम एंटर करना है, अदरवाइज आप इसे खाली छोड़ दीजिए। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है select the name of either father और मदर। यहाँ पे आप अपने पैन कार्ड पे किन का नेम चाहते हैं इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको father's name and mother name का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे हम फादर्स नेम चाहते हैं तो फादर्स नेम को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको अदर डिटेल्स का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो कैलेंडर में से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, तो जेंडर आपका ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्टेड रहेगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट स्टेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको एप्लीकेंट आधार डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको फिर से अपना एक बार री एंटर करना है आधार नंबर। उसके बाद ओके। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर पे जो भी आपका नेम है वो नेम आप यहाँ पे एंटर करेंगे। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको क्या करना है कि जो भी डिटेल्स आपने यहाँ पे एंटर की है वो आपकी डिटेल्स जो है जो भी आप अपने पैन कार्ड पे चाहते हैं वही डिटेल्स आपने एंटर की है। अब यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड में क्या कुछ करेक्शन करना है वो आपको यहाँ पे डिटेल्स देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे जैसे कि अगर आप अपने नेम में करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे इस बॉक्स को टिक करना है, अदरवाइज आप इसे अनटिक रहने दें। अगर आपका नेम सही है आपके पैन कार्ड पे तो आपको इस बॉक्स को टिक नहीं करना है, और अगर आप अपने नेम में करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको इस बॉक्स को टिक कर देना है। उसी तरीके से अगर आप अपने फादर के नेम में करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको इस बॉक्स को टिक करना है, अदरवाइज आपको इसे अनटिक रहने देना है। तो हम फादर नेम में करेक्शन करना चाहते हैं तो हम इस बॉक्स को टिक कर देंगे। उसके बाद अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको इस बॉक्स को टिक करना है, अदरवाइज आपको इसे अनटिक रहने देना है। तो जो कुछ भी आपको करेक्शन करना है अपने पैन कार्ड में उस बॉक्स को आपको यहाँ पे टिक कर देना है। यहाँ पे आपकी आधार डिटेल्स को अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को टिक कर देंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट स्टेप आपके सामने आ जाएगा एड्रेस डिटेल्स का। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको अपनी एड्रेस डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ऑफिस एड्रेस देना चाहते हैं या फिर रेजिडेंस एड्रेस, तो जो भी एड्रेस यहाँ पे आप देंगे उसी एड्रेस पे आपका पैन कार्ड डिलीवर हो जाएगा। हम यहाँ पे रेजिडेंस एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर करना है। सबसे पहले आपको अपना flat, door, block number enter करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना name of premises, building, village enter करना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपना road, street, lane, post office enter करना है। उसके बाद आपको अपना area, locality, taluka, sub division enter करना है। उसके बाद आपकी टाउन, सिटी, डिस्ट्रिक्ट क्या है वो एंटर करेंगे। आपकी स्टेट यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्टेड रहेगी, आपने पहले यहाँ पे सेलेक्ट की हुई है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने एरिया का पिन कोड एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे इंडिया कंट्री ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्टेड रहेगी। अब जो भी एड्रेस आप यहाँ पे एंटर करेंगे उसी एड्रेस पे आपका पैन कार्ड आपको डिलीवर होगा। यहाँ पे अगर आप अपने एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं अपने पैन कार्ड पे तो आपको इस बॉक्स को टिक कर देना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको दोस्तों अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट आईएसडी कोड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी कंट्री इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको एरिया एसटीडी कोड का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको खाली छोड़ देना है। उसके बाद आपको टेलीफोन मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देनी है और यहाँ पे आपको इस बॉक्स को टिक कर देना है। तो जो भी आप mobile number and email ID enter करेंगे वो भी आपके पैन कार्ड में अपडेट हो जाएगी। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने थर्ड स्टेप आएगा अदर डिटेल्स का, यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ दोस्तों आपको वेरिफिकेशन में सबसे पहले अपना नेम यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे हिमसेल्फ हरसेल्फ ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्टेड होगा, तो यहाँ पे आपको इसे सेलेक्टेड रहने देना है। उसके बाद दोस्तों आपको आई वी हैव एनक्लोज्ड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कितने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने वाले हैं उसे आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको टू डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे आपको अपना एक आधार कार्ड अपलोड करना होगा और अपने फादर के नेम में करेक्शन करने के लिए अपने फादर का एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आपको टू डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के बाद नीचे प्लेस का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अपना प्लेस एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट स्टेप आएगा यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको आइडेंटिटी प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यहाँ पे आप सेलेक्ट आइडेंटिटी प्रूफ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। इनमें से आप कोई भी अपना एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे ईजी है यहाँ पे कि आप अपना आधार कार्ड ही अपलोड कर सकते हैं। आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, Aadhaar card issued by UIDAI। तो इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी पीडीएफ फॉर्मेट में अपने आधार कार्ड की एक फाइल को अपलोड करना होगा। और यहाँ पे जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, यानी कि आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल अपलोड करेंगे, वो यहाँ पे पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपनी पीडीएफ फॉर्मेट में आधार कार्ड की फाइल को अपलोड करने के लिए चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपनी फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपके आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। उसके बाद आपको अपने एड्रेस प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। आप सेलेक्ट एड्रेस प्रूफ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप अपने आधार कार्ड को ही अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप Aadhaar card issued by UIDAI को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ के लिए डॉक्यूमेंट प्रूफ अपलोड करना है। यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपने आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट करेंगे, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा Submitting as a PAN proof का आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आपके पैन कार्ड की आपके पास कॉपी है एफआईआर की या फिर पैन अलॉटमेंट लेटर है या फिर पैन कार्ड की कॉपी है तो यहाँ पे आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है अपने पैन कार्ड से रिलेटेड तो आप नो डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है फादर्स नेम प्रूफ, तो यहाँ पे आपको अपने फादर नेम में करेक्शन करना है तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा अपने फादर का। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट फादर्स नेम प्रूफ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो आप अपने फादर का driving licence, matriculation certificate, other document mentioning father's name, अगर आपके पास कोई भी उनका डॉक्यूमेंट है जिसमें कि आपके फादर का नेम मेंशन है तो यहाँ पे आप उनका वो डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। पासपोर्ट अपलोड कर सकते हैं, ration card, voter ID card upload कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको उनकी वोटर आईडी कार्ड को अपलोड करना है, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद उनकी वोटर आईडी कार्ड की कॉपी को सेलेक्ट कर लेना है, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद लास्ट जो ऑप्शन मिलता है वो है एप्लीकेंट फोटो फाइल। जैसे कि आपके पैन कार्ड पे अगर आपका कोई भी फोटोग्राफ नहीं है तो आप जो भी अपना फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आ जाएगा। अगर आपके पैन कार्ड पे पहले से आपका कोई फोटोग्राफ है उसे आप चेंज करना चाहते हैं तो तब भी जो है आप जो भी अपना न्यू फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड करेंगे वही आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। उसी तरीके से जो भी Signature आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको Signature अपने एक वाइट पेज पे कर लेना है, उसके बाद उसकी फ़ोटो क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपलोड करनी है। दोस्तों फोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपने फोटोग्राफ को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपकी फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे Signature अपलोड करने के लिए आपको चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपने Signature को सेलेक्ट करना है, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपके Signature भी यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन नंबर, कूपन नंबर देखने को मिल जाएगा। इसे आपको कॉपी करके अपने पास रख लेना है क्योंकि इससे आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस जो है वो ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, आप मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे UTIITSL online payment gateway page पे। यहाँ पे दोस्तों आपका पेमेंट अमाउंट देखने को मिल जाएगा कि आपको कितनी पेमेंट करनी है। आपको पेमेंट करनी है 106.9 रुपीज़। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद ईमेल आईडी एंटर करनी है, उसके बाद नीचे आपको बिल डेस्क का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, कंफर्म पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट मेथड का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको अलग अलग पेमेंट मेथड्स मिल जाते हैं, जैसे कि net banking, credit card, QR code, wallet, UPI, जिस भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे।
हम क्यूआर कोड को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। क्यूआर कोड यहाँ पे ओपन हो जाएगा। क्यूआर कोड को हम अपने गूगल पे या फिर फ़ोन पे एप्लीकेशन से स्कैन करके पेमेंट को सक्सेसफुली कर देंगे। पेमेंट होने के बाद यहाँ पे आपके सामने ई Sign का पेज ओपन होगा। यहाँ पे ई Signature करने के लिए आपको नीचे तीन ऑप्शंस मिलेंगे, Aadhaar number, virtual ID and UID token. यहाँ पे आपको आधार नंबर को सेलेक्ट कर लेना है, अपना आधार नंबर यहाँ पे आपको एंटर करना है और नीचे आपको आधार ओटीपी को सेलेक्ट करना है और नीचे गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और इस बॉक्स को टिक करना है, कंसेंट दे देना है। उसके बाद आपको नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपका ई Sign यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से फीडबैक दे देनी है। आप यहाँ पे स्टार रेटिंग दे सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे सबमिट रेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो आपकी फीडबैक यहाँ पे सबमिट हो जाएगी। यहाँ पे आपकी एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाती है जिसे कि आप प्रिंट भी कर सकते हैं। आपको नीचे प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपकी एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको डाउनलोड Sign पैन फॉर्म का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। तो सिंपल आपको इसे ओपन करना है तो आपका पैन फॉर्म आपको यहाँ पे इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। जो भी आपने अपनी डिटेल्स यहाँ पे इस फॉर्म में फिल की हैं तो यहाँ पे वो डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। दोस्तों अब आपको अपने पैन कार्ड को ट्रैक करना है तो उसके लिए आपको यूटीआई के होम पेज पे आ जाना है। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको पैन कार्ड सर्विसेज में क्लिक टू विजिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको ट्रैक पैन कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ पे क्लिक टू ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन कूपन नंबर एंटर करना है। अगर आपको एप्लीकेशन कूपन नंबर नहीं पता है तो आप अपना पैन नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। उसके बाद नीचे कैप्चा कोड एंटर करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका पैन कार्ड का स्टेटस क्या है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे अभी जो स्टेटस है वो ये है, PAN application with Aadhaar based e sign option is received and is under verification. तो दोस्तों यहाँ पे जो नॉर्मली वेरिफिकेशन के लिए टाइम लिया जाता है वो 24 आवर्स से 7 डेज़ के बीच में टाइम लिया जाता है। और वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपकी ईमेल आईडी में आपको एक डिजिटल ई पैन कार्ड की कॉपी सेंड कर दी जाती है, जिससे कि आप डाउनलोड करके उसे चेक कर सकते हैं कि आपने जो भी अपने पैन कार्ड में करेक्शन किया था तो वो यहाँ पे करेक्शन हो चुका है। दोस्तों बात करें फिजिकल पैन कार्ड आपको कब मिलेगा तो उसके लिए नॉर्मली 15 डेज़ का टाइम लग जाता है। 15 डेज़ के अंदर जो है आपके घर तक आपका पैन कार्ड आपको रिसीव हो जाता है पीवीसी फॉर्म में।
दोस्तों इस तरीके से आप अपने यूटीआई के पोर्टल से बने पैन कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं। I hope कि कंप्लीट प्रोसेस आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।